हेलो स्टूडेंट्स, फिर से स्वागत है आपका JE CLASSES Meerut परिवार में। मैं मोनिका पाल आज आपके लिए Digital Electronics की एक और क्लास लेकर आई हूँ। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे लॉजिक गेट्स क्या होते हैं। लॉजिक गेट्स के बारे में हमने आपको आज डिस्कशन करने का सोचा है और साथ ही साथ हमने, हम आपको ये भी बताएंगे कि लॉजिक गेट्स कितने प्रकार के होते हैं या लॉजिक गेट्स का जो बेसिक क्लासिफिकेशन है वो किस प्रकार किया गया है। ये जो टॉपिक है ये आपने अपने जो स्टूडेंट्स ट्वेल्थ करके आए हैं या जो स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर से आए हैं उन दोनों ने ही ये फिजिक्स में ये पोर्शन कंप्लीट किया होगा, लॉजिक गेट्स के बारे में पढ़ा होगा। तो हम फिर से इस टॉपिक को रिवाइज करेंगे। टॉपिक एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। लॉजिक गेट्स में से आपको पाँच नंबर का एक क्वेश्चन मिल सकता है। हमने जब सिलेबस इंट्रोडक्शन आपको क्लास ली थी तो सिलेबस इंट्रोडक्शन में आपको बताया था कि इस चैप्टर में से आपको कितने नंबर के जो क्वेश्चन है वो आने की संभावना है। और पिछले बा-, बाकी क्लासेस में हमने आपको बताया था कि बाइनरी ऑपरेशन किस प्रकार काम करते हैं, बाइनरी ऑपरेशन कितने प्रकार के होते हैं। साथ ही साथ आपको वंस कॉम्प्लीमेंट और टूस कॉम्प्लीमेंट मेथड के बारे में भी हमने बताया था। तो I hope आपने वो क्लास ज़रूर अटेंड करी होगी। अगर आपने वो क्लास मिस कर दिया है तो उस क्लास को आज ही अटेंड कर ले, आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप बाकी की Digital Electronics की Classes जो हैं वो प्लेलिस्ट में जाकर भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, लॉजिक गेट्स। लॉजिक गेट्स को हिंदी में कहते हैं तार्किक द्वार, ठीक है। तो तार्किक द्वार तो थोड़ा सुनने में बड़ा अजीब सा शब्द है, हम इसे लॉजिक गेट ही कहेंगे। मैंने आपको पहले ही बताया था, आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों शब्द मैं आपको बताती चलूंगी, बट फिर भी अगर कहीं आपको हिंदी इंग्लिश का कोई इशू आता है तो आप हमें कमेंट में, अ, लिखकर ज़रूर बता दें ताकि हम अपनी आपकी प्रॉब्लम का समाधान कर सकें। बट फिर भी स्टूडेंट्स मैं आपको कहूँगी टेक्निकल जो टर्म्स हैं उनको आप इंग्लिश में ही बोलने की कोशिश करें। जैसे लॉजिक गेट्स अगर आप देखेंगे तो आपको मोस्ट ऑफ बुक, बुक्स जो होंगी उसमें लॉजिक गेट ही लिखा होगा, तर्क द्वार या तार्किक द्वार लिखा हुआ थोड़ा लिखे होने की संभावना कम है, तो आप इसको लॉजिक गेट ही बोले, ठीक है। तो सबसे पहले हाँ हम यहाँ पर देखें लॉजिक गेट होता क्या है। लॉजिक गेट के बारे में जानते हैं कि लॉजिक गेट होता क्या है। सबसे पहले एक टर्म आई है लॉजिक, इसको ही देख लें कि ये लॉजिक क्या है। सबसे फर्स्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि जो हमारे Digital Electronics है वो सारी की सारी डिजिटल सिग्नल पर आधारित होती है, यानी डिजिटल सिग्नल पर ही ये काम करती है। और डिजिटल सिग्नल में आपको ये भी बताया था मैंने कि डिजिटल सिग्नल जो होता है वो दो लेवल पे काम करता है, यानी या तो उसमें दो ही स्टेज होती हैं, दो अवस्था होती है, या तो हाई अवस्था होती है या लो अवस्था होती है, ठीक है। हाई अवस्था का अर्थ है प्लस फाइव वोल्ट और लो अवस्था का अर्थ है जीरो वोल्ट। तो जो हाई अवस्था होती है उसको हम प्रेजेंट करते हैं लॉजिक वन से और जो लो अवस्था होती है उसे प्रेजेंट करते हैं लॉजिक जीरो से।
आपको पता है बाइनरी में दो ही संख्याएँ होती है, बाइनरी नंबर सिस्टम हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसीलिए स्टूडेंट्स मैं आपको बोलती हूँ कि आप रेगुलर क्लास लो, क्लास को बिल्कुल मिस ना करो, क्योंकि अगर कहीं आपने एक भी क्लास बीच में मिस कर दी तो आपको अगला टॉपिक समझ पाने में थोड़ी परेशानी आएगी। तो रेगुलर क्लास अटेंड करते रहें। आप जानते हैं सभी कि JE CLASSES Meerut परिवार की तरफ से आप सभी को semester classes free of cost available कराई जा रही हैं, तो आप रेगुलर क्लास लेते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा ये जो जानकारी है अपने फ्रेंड्स को, क्लासमेट्स को, अपने जितने भी जानने वाले डिप्लोमा स्टूडेंट्स हैं उन सभी को शेयर करें। आप क्लास से संबंधित पीडीएफ नोट्स अगर लेना चाहते हैं या क्लास का शेड्यूल, रेगुलर क्लासेस का शेड्यूल जानना चाहते हैं, या फिर आप, आप अपनी बोर्ड से संबंधित बहुत इंपॉर्टेंट जो जानकारी है वो अगर पाना चाहते हैं तो आप JE CLASSES का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, टेलीग्राम चैनल का जो नेम है वो आपको स्ट्रिप पर दिखाई दे रहा है, तो आज ही चैनल को आप ज्वाइन कर लें और अपने जानने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी इसे शेयर करें ताकि उनको भी इस सुविधा का लाभ मिल सके। तो हम बता रहे थे आपको कि लॉजिक क्या होता है। आपको बताया था कि जो बाइनरी संख्या होती है उसमें दो ही बाइनरी नंबर सिस्टम में दो ही डिजिट होती है, जीरो और वन। और हमने आपको बताया कि जो डिजिटल सिग्नल होता है वो दो प्रकार के लॉजिक पे काम करता है, वन अथवा जीरो पे, यानी या तो हाई लॉजिक पे होता है या लो लॉजिक पे होता है, यानी उसकी दो ही अवस्थाएँ होती है, हाई या लो, यानी वन या जीरो। तो लॉजिक गेट जो है ये Digital Electronics की एक ऐसी युक्ति है, ये Digital Electronics की एक ऐसी डिवाइस या कंपोनेंट है जो कि डिजिटल लॉजिक पे काम करता है, ठीक है, इसलिए इसका नाम है लॉजिक गेट। ये डिजिटल लॉजिक पे काम करता है। इसकी बेसिकली इनपुट जो है वो दो या दो से ज़्यादा भी हो सकती है और आउटपुट एक होती है, यानी इसकी इनपुट हो सकती है कुछ और कुछ आउटपुट होती है, और जो इसकी आउटपुट होती है वो इनपुट पर आधारित होती है, यानी लॉजिक गेट्स की जो आउटपुट होती है वो इनपुट के एक्चुअली बूलियन फंक्शन पर आधारित होती है, यानी जिसमें मिलने वाला आउटपुट है वो आउटपुट इनपुट के बूलियन फंक्शन पर आधारित होता है। या कुल मिला के अगर मैं सीधी सी एक बात कह दूं कि लॉजिक गेट जो क्या होता है ये बाइनरी लॉजिक पे या डिजिटल लॉजिक पे काम करने वाली एक डिवाइस है और ये Digital Electronics की बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण डिवाइस है। तो लॉजिक गेट जो है उसका कई प्रकार से क्लासिफिकेशन किया गया है। जैसे अगर मैं देखूं इसका क्लासिफिकेशन मेनली तीन भागों में किया गया है, तीन तरह से। हालाँकि लॉजिक गेट जो होते हैं वो कुल मिला के सात प्रकार के होते हैं, सेवन टाइप्स के होते हैं। आप में से कुछ कुछ ने बहुत सारे नाम इनके सुने भी होंगे। मैं आपको बता रही थी कि जो स्टूडेंट्स डायरेक्ट सेकंड ईयर में आए हैं उन्होंने ट्वेल्थ में से पढ़ा होगा, और जो स्टूडेंट फर्स्ट ईयर से डिप्लोमा एडमिशन जिन्होंने लिया है उन्होंने इसको फर्स्ट ईयर फिजिक्स में भी पढ़ा होगा, फर्स्ट ईयर के फिजिक्स पोर्शन में आपने पढ़ा होगा। तो लॉजिक गेट सेवन टाइप के होते हैं, टोटल सेवन होते हैं। कौन कौन सा होता है आपने सुना होगा, AND gate, OR gate, NOT gate, NAND gate, NOR gate, XOR gate and XNOR gate, यानी कुल मिला के सात गेट होते हैं, सेवन टाइप के गेट होते हैं। अब अगर मैं कहूं इन गेट का ना बेसिकली क्लासिफिकेशन तीन भागों में किया गया है। पहला तो होता है मूल गेट यानी बेसिक गेट। यहाँ से नाम से पता चल रहा है मूल गेट या बेसिक गेट क्या होता है, ये एक प्रकार के बेसिक गेट होते हैं, यानी ये बिल्डिंग ब्लॉक की तरह काम करते हैं। बाकी अन्य गेट इन गेट की सहायता से बनाए जा सकते हैं। तो मूल गेट में जो आते हैं वो दो प्रकार के गेट आते हैं, ठीक है, और सार्वत्रिक गेट दूसरा है यूनिवर्सल गेट। यूनिवर्सल गेट वो गेट होते हैं जिनका उपयोग किसी भी तरह के गेट की भांति किया जा सकता है। इसमें भी दो तरह के गेट आते हैं, यूनिवर्सल यानी जो मल्टीपर्पज होते हैं, यानी इनका उपयोग हम किसी भी गेट की तरह कर सकते हैं। मैं लिख देती हूँ इसके आगे कौन कौन से इसमें आते हैं। तो हमने बताया अभी कि टोटल सेवन टाइप के गेट्स होते हैं, सेवन गेट्स होते हैं। लॉजिक गेट्स कितने होते हैं? सेवन होते हैं। अब ये जो मैं बात करी थी कि बेसिक गेट्स जो होते हैं, बेसिक गेट दो प्रकार के होते हैं। तो बेसिक गेट में हमारे आते हैं एंड और दूसरा गेट आता है और, और तीसरा सॉरी तीन आते हैं, तीसरा आता है नोट। नोट को तो भूल ही गए भाई हम, नोट गेट भी तो होता है, बड़ा अच्छा सा अनोखा सा प्यारा सा गेट है ये नोट गेट, ठीक है। तो इसमें तीन प्रकार के गेट आते हैं, एंड, और और नोट, ठीक है, एंड, और तथा नोट, यानी इसमें तीन प्रकार के गेट आते हैं। ये तीनों गेट जो आते हैं एंड और नोट, और ये आते हैं बेसिक गेट में। तो मैंने आपको बताया था सेवन गेट होते हैं, तो सेवन गेट के नाम मैं यहाँ लिख देती हूँ कौन से होते हैं। एंड होता है नंबर वन, टू होता है और, थ्री होता है नॉट, फोर होता है नैंड, ये सबने आपने नाम सुने होंगे। फाइव होता है नॉर, सिक्स एक्सॉर और सेवन होता है बच्चे एक्सनोर। तो आप देख रहे हैं ना यहाँ पे कुल मिला के कितने गेट्स हो गए, सेवन गेट्स हो गए। लेकिन ये सेवन गेट्स को अलग-अलग कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया, यानी इनको अलग-अलग नाम से जाना जाता है। जैसे ये तीन गेट जो होते हैं ना शुरू के, एंड और नॉट, इनको एंड और नॉट इनको कहते हैं हम बेसिक गेट। ये मूल गेट होते हैं, इनकी सहायता से हम अन्य गेट बना सकते हैं। वो हम वो भी कन्वर्जन भी पढ़ेंगे कि किस तरह से एंड की सहायता से हम नैंड बना सकते हैं, किस तरह से एंड की सहायता से नोर बना सकते हैं, किस तरीके से एंड की सहायता से एक्सोर बना सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम इसमें आगे पढ़ेंगे। इसी तरह से और की सहायता से अन्य गेट बनाए जा सकते हैं, नोट की सहायता से अन्य गेट बनाए जाते हैं। तो ये होते हैं बेसिक गेट, यानी बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं, ठीक है। दूसरे टाइप जो आते हैं वो आते हैं सार्वत्रिक गेट यानी यूनिवर्सल गेट। तो नाम से पता चल रहा है यूनिवर्सल है, जो सार्वत्रिक है, यानी इन गेटों का उपयोग बाकी अन्य गेट के, इन गेटों की मदद से, इन गेट की हेल्प से हम बाकी गेट भी बना सकते हैं। तो ये हमारे बहुत इंपॉर्टेंट गेट होते हैं और बहुत ही पॉपुलर गेट्स हैं। नैंड गेट और नॉर गेट इसमें आते हैं। तो इसमें आते हैं हमारे नैंड और दूसरा आता है नोर। ठीक है, तो ये नैंड और नॉर जो आते हैं ये आते हैं हमारे यूनिवर्सल की कैटेगरी में। ठीक है, उसके बाद बचे स्पेशल पर्पस गेट्स होते हैं, यानी बचे हुए जो दो गेट आप देख रहे हो, तीन दो पांच हो गए, बच गए कितने, दो। तो बचे हुए दो गेट जो आते हैं वो स्पेशल पर्पस गेट की कैटेगरी में आते हैं, यानी ये गेट वो गेट होते हैं जिनका जो यूज किया जाता है, जिनका जो उद्देश्य है इनको प्रयोग करने का, वो किसी विशेष पर्पस के लिए, किसी स्पेशल पर्पस के लिए ही इनका उपयोग किया जाता है। तो इसमें आते हैं हमारे दो गेट्स और ये आता है एक्सोर और एक्सनोर। ठीक है, तो ये एक्सोर और एक्सनोर जो होते हैं ये होते हैं हमारे स्पेशल गेट्स। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा। मैं थोड़ा साइड हो जाती हूँ, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। लॉजिक गेट्स जो होते हैं, लॉजिक गेट होता क्या है, लॉजिक गेट बाइनरी लॉजिक या डिजिटल लॉजिक पे काम करने वाली एक डिवाइस है। यह Digital Electronics की बहुत ही इंपॉर्टेंट डिवाइस है। इसमें कई इनपुट हो सकते हैं और एक आउटपुट होता है। इसकी जो आउटपुट होती है वो इनपुट की स्टेट पर, यानी इसकी आउटपुट का जो मान होता है वो इनपुट की अवस्था पर निर्भर करता है, या हम कह सकते हैं इसकी जो आउटपुट है वो इनपुट के बूलियन फंक्शन पर आधारित होती है। समझ लें दोबारा से, लॉजिक गेट क्या है। लॉजिक गेट एक इलेक्ट्रॉनिक युक्ति है जो कि डिजिटल लॉजिक अथवा आप कह सकते हो बाइनरी लॉजिक पे काम करती है, और इसके आउटपुट जो होता है वो इनपुट पर आधारित होते हैं, यानी इसकी मिलने वाली जो आउटपुट है वो इनपुट पर डिपेंड करती है, इनपुट की वैल्यूज़ पर, या आप कह सकते हैं जो इसकी आउटपुट का मान है वो इनपुट के बाइनरी फंक्शन पर, सॉरी बूलियन फंक्शन पर आधारित होता है। लॉजिक गेट को बेसिकली तीन भागों में बांटा जा सकता है। कुल मिला के सात गेट्स होते हैं, सेवन लॉजिक गेट्स होते हैं। इन सेवन लॉजिक गेट्स को इनके फंक्शन के आधार पर तीन कैटेगरी में बांटा गया है। ये लिखने का बहुत अच्छा तरीका, अगर क्वेश्चन इस तरीके से आ गया एग्जाम में कि लॉजिक गेट्स कितने प्रकार के होते हैं समझाइए, तो आप इसे फ्लो चार्ट से भी समझा सकते हो, बड़ा अच्छा तरीका होगा। मैं अभी आपको बताऊंगी कैसे आपको इसका ट्री डायग्राम जो है वो बनाना है। तो लॉजिक गेट मैंने बताया मूल गेट, सार्वत्रिक गेट और विशेष उद्देश्य गेट, यानी बेसिक, यूनिवर्सल और स्पेशल गेट्स। तो बेसिक गेट में तीन प्रकार के गेट आते हैं, एंड, और तथा नॉट. और सार्वत्रिक गेट यानी यूनिवर्सल गेट में दो गेट आते हैं हमारे, नैंड और नॉर। और स्पेशल गेट्स में आते हैं हमारे फिर से बचे हुए दो गेट जो कि है एक्सोर तथा एक्सनोर। तो कुल मिला के आप देख सकते हो जो सेवन गेट्स हैं हमारे, one two three four five six seven gates. इन सेवन गेट्स में से तीन आते हैं बेसिक में, दो आते हैं यूनिवर्सल में और ये दो आते हैं स्पेशल की कैटेगरी में। ठीक है, इसको मैं रब कर देती हूँ। अब मान लीजिए मैं अभी आपको बता रही थी ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, तो आप इसको बड़े अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे?
आप इसका ब्रांच डायग्राम बनाएं। सबसे अच्छा तरीका है एग्जामिनर को एक इम्प्रेसिव वे में बताना कि आपको सारे टाइप पता है और ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन करने का एक बेहतरीन जो तरीका होता है वो होता है फ्लो चार्ट। जैसे आपका क्वेश्चन आया क्लासिफिकेशन कीजिए गेट्स का, तो आप हिंदी में लिखें अगर लॉजिक गेट्स का वर्गीकरण। मैं जल्दी जल्दी से लिख देती हूँ थोड़ा, लॉजिक गेट्स का वर्गीकरण, ठीक है। तो आप इसको बताएंगे इसका लॉजिक गेट का जो क्लासिफिकेशन है, ये जो इसका वर्गीकरण है, ये बेसिकली तीन टाइप से किया जा सकता है। तो लिख दीजिए, एक तो आते हैं मूल गेट्स, हिंदी में लिख रही हूं मैं, मूल गेट्स, दूसरा है सार्वत्रिक गेट्स, और तीसरा यहाँ पे लिख दे विशेष उद्देश्य गेट। ठीक है, आप इन तीनों के जो तीनों जो कैटेगरी हमने बना दी, यानी एक बेसिक गेट्स की, एक सार्वत्रिक गेट्स की और एक विशेष उद्देश्य गेट की, यानी एक बेसिक गेट, यूनिवर्सल गेट और स्पेशल गेट। ठीक है, तो इनके नाम लिख दो इसके नीचे, यहाँ पे लिख दो मूल गेट्स में कौन सा आता है, एंड गेट, और गेट, और तीसरा लिख दो नाम not gate. इसी तरह से इसके नीचे लिख दीजिए, दो टाइप के आते हैं इसमें, हमारा आता है नैंड गेट, नॉर गेट, और विशेष उद्देश्य में फिर दो बचे हमारे, एक्सोर गेट और एक्स नोर गेट। ठीक है, तो जो सबसे बेहतरीन तरीका है ना आपको क्लासिफिकेशन का, अगर कभी भी क्वेश्चन आए, केवल Digital Electronics की बात नहीं कर रहे हैं, किसी भी सब्जेक्ट में अगर क्लासिफिकेशन का कोई क्वेश्चन आए तो सबसे बढ़िया तरीका है क्लासिफिकेशन को केवल एक ही तरीके से एक ही बार में आपने बता दिया कि मुझे सारे टाइप आते हैं। तो हेडिंग डालने से बढ़िया तरीका होता है कि आप लॉजिक गेट का वर्गीकरण का एक चार्ट टाइप बना दें, जिसमें इसे ट्री डायग्राम या ब्रांच डायग्राम कहते हैं, जिसमें आपने बना दिया कि एक टाइप इसका मूल गेट यानी बेसिक गेट होता है, इंग्लिश में लिख सकते हैं आप, चाहे तो हिंदी इंग्लिश दोनों टर्म लिख ले, मूल गेट ब्रैकेट में लिख दे, बेसिक गेट। अच्छा तरीका वैसे यही माना जाता है कि अगर आपको उसकी इंग्लिश टर्म भी पता है तो उसे भी ब्रैकेट में लिखें, ठीक है, मैंने यहाँ समय की कमी की वजह से नहीं लिखा, तो आप इसमें लिख सकते हो बेसिक गेट्स, सार्वत्रिक गेट्स ब्रैकेट में यूनिवर्सल गेट्स, विशेष उद्देश्य गेट ब्रैकेट में लिखिए स्पेशल पर्पस गेट्स, फिर एंड गेट और गेट नॉट आ गया इसमें, और इसमें नैंड और नॉर आ गया, और इसमें एक्सोर और एक्सनोर आ गया, खल्लास। यानी एक बार में ही हमने क्या कर दिया, सारा का सारा ओवरव्यू गेट्स का उसको दे दिया। तो क्या होगा, एग्जामिनर अच्छे नंबर आपको देगा ही देगा। अगर क्लासिफिकेशन में आपने ये भी बना दिया ना तो आपके दो नंबर तो इस क्लासिफिकेशन पे, इस फ्लो चार्ट पे ही पक्के ही हैं, यानी दो नंबर तो आपको मिलने ही मिलने हैं, बशर्ते आप इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों लिखे। जैसे आपने यहाँ लिखा है ना लॉजिक गेट का वर्गीकरण, तो ब्रैकेट में लिखे क्लासिफिकेशन ऑफ लॉजिक गेट, मूल गेट्स लिखा है तो ब्रैकेट में लिख दे बेसिक गेट्स, सार्वत्रिक गेट तो ब्रैकेट में लिख दे यूनिवर्सल गेट, विशेष उद्देश्य लिखा है तो ब्रैकेट में लिख दे स्पेशल पर्पस गेट। ठीक है, तो ये क्या हो गया, दो नंबर आपके इसी फ्लो चार्ट के पक्के ही पक्के हैं, समझ रहे हो ना आप। तो चलिए हम अब स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक मूल गेट्स। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए आप बढ़िया से। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मूल गेट से। ठीक है बेटा, क्वेश्चन को ना इंप्रेसिव तरीके से हमें किसी तरीके से लिखना है हमेशा। अब जैसे जैसे हम आगे चैप्टर्स में बढ़ेंगे तो आप देखोगे आगे आने वाले चैप्टर में ना सर्किट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, यानी डायग्राम आपको बहुत ज़्यादा बनाने पड़ेंगे। और Digital Electronics में बड़ी अच्छी सी बात है कि जिन बच्चों को सर्किट समझ में आ गया, यानी आपको अगर परिपथ की वर्किंग समझ में आ गई, आपको परिपथ बनाना आ गया, सर्किट बनाना आ गया, तो आप उसकी थ्योरी तो यूं ही लिख डालेंगे। यानी अगर आप उसका सर्किट बनाना सीख गए कि क्या कंपोनेंट कहाँ लगा है, उस कंपोनेंट कैसे काम करता है, वर्बली जैसे मैं आपको समझाऊंगी आपने वो समझ लिया, तो आप इसकी थ्योरी तो लिखना आपके लिए बहुत आसान सी बात हो जाएगी। तो जैसे अगर लॉजिक गेट की बात करें तो लॉजिक गेट में जब हम बताते हैं कि जैसे क्वेश्चन आ सकता है एंड गेट को समझाइए, और गेट को समझाइए, नोट को समझाइए, या कोई भी एक्स वाई जेड आपसे गेट पूछ लिया, तो उसमें आप क्या करें, सबसे पहले तो गेट का सिंबल बनाएंगे। इसमें कुछ दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, क्या क्या होती हैं मैं बता देती हूँ, लिख के ही आपको बता देती हूँ। जैसे हम ये पढ़ रहे हैं बेसिक गेट, ठीक है, तो क्वेश्चन जो आएगा वो ऐसे नहीं आएगा बेसिक गेट समझाइए या यूनिवर्सल गेट समझाइए या स्पेशल गेट समझाइए, सीधे सीधे आपसे पूछा जाएगा एंड गेट को समझाइए, और गेट को समझाइए, नैंड की कार्यविधि समझाइए, इस तरीके से क्वेश्चन आपका आएगा। तो चलिए हम पहला स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला ही जो गेट है बेसिक में वो है हमारा एंड गेट।
ठीक है, अब एंड गेट में हमें कुछ किसी भी गेट को दर्शाने से पहले, किसी भी गेट को समझाने से पहले हमें दो तीन चीजें उसकी बनानी होंगी। क्या क्या बनानी होंगी? पहले तो हमें बनाना होगा उसका सिंबल। ठीक है, पहली चीज क्या बनाओगे, उसका सिंबल बनाओगे। दूसरा जो इम्पोर्टेंट है उसकी ट्रुथ टेबल। वर्किंग को समझाने के लिए आपको चाहिए ट्रुथ टेबल और उसका electrical इक्विवेलेंट सर्किट। हिंदी में भी लिख देती हूँ, डोंट वरी, मैं आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में ही बताने की कोशिश करूंगी, बट अगर आपको कहीं भी इशू हो तो आप हमें तुरंत कमेंट करके बता दें ताकि हम आपकी समस्या का निवारण कर दें। ठीक है, आपको कोई समस्या नहीं आनी चाहिए बच्चों। चलिए, तो सिंबल यानी हिंदी में से हम कहेंगे संकेत और इसको कहेंगे हम सत्य तालिका। ठीक है, और ये होगा हमारा समतुल्य विद्युत परिपथ। ये तीन चीजें बेहद जरूरी हैं। जब भी कोई गेट का क्वेश्चन आएगा, एंड पूछे, चाहे और पूछे, चाहे नोट, चाहे नैंड, नोर, एक्सोर, एक्सनोर, कोई सा भी पूछ ले हमसे एग्जामिनर क्वेश्चन, हमारे एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो हमें तीन चीजें इसके बारे में बनानी बेहद जरूरी है। पहला तो हमें बनाना है कि इसका सिंबल क्या होता है, दूसरा बताना है इसका ट्रुथ टेबल क्या होती है और इसका electrical इक्विवेलेंट क्या है। सिंबल आप बताएंगे कि जो Digital Electronics में कई जगह सर्किट में इसका यूज होगा तो इसे कौन से सिंबल से प्रदर्शित करते हैं, और ट्रुथ टेबल और electrical इक्विवेलेंट सर्किट जो आप बनाएंगे यानी वैद्युत समतुल्य परिपथ और सत्य तालिका जो आप दिखाएंगे वो समझाएंगे इसकी कार्यविधि को समझाने के लिए। ठीक है, पहले सिंबल तो आपको पता ही है कि Digital Electronics या किसी भी electrical इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, सीएस में, कहीं भी जब हम कोई कंपोनेंट, युक्ति या डिवाइस लगाते हैं तो उसका हम एक सिंबल प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो सिंबल हम इसलिए बनाना हमें जरूरी है कहीं, क्योंकि कई जगह सर्किट में जब आएगा एक सिंबल की फॉर्म में आएगा। ठीक है, सत्य तालिका क्या होती है, ट्रुथ टेबल क्या होती है। ट्रुथ टेबल आपको बार बार मिलेगी कई सारे सर्किट में। ट्रुथ टेबल बेसिकली होता है ये इनपुट और आउटपुट की एक टेबल होती है। ठीक है, इसमें क्या बनी होती है, इनपुट और आउटपुट बनी होती है, यानी इनपुट और आउटपुट के कॉम्बिनेशन को ये प्रदर्शित करता है। यानी किसी भी सर्किट हो या चाहे हम लॉजिक गेट की बात कर रहे हो तो उसमें इनपुट और आउटपुट किस प्रकार है, यानी ये इनपुट तथा आउटपुट की अवस्था को बताता है। ये क्या करती है सत्य तालिका, इनपुट तथा आउटपुट की अवस्था को प्रदर्शित करती है।
ठीक है। और electrical इक्विवेलेंट सर्किट क्या होता है, वैद्युत समतुल्य परिपथ क्या होता है, इसका यूज केवल हम वर्किंग को समझाने के लिए, यानी जो गेट हम दिखा रहे हैं, जो हम बताने वाले हैं, एग्जाम में लिखने वाले हैं उसके बारे में, उसकी वर्किंग, उसकी कार्यविधि को समझने के लिए हम उसका electrical इक्विवेलेंट ड्रॉ करते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं जब भी आपको कोई लॉजिक गेट समझाना हो तो आप क्या करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें उसके बारे में बताएंगे, उसका सिंबल बनाएंगे, उसका ट्रुथ टेबल बनाएंगे, उसका electrical इक्विवेलेंट बनाएंगे। तो हम बेसिक गेट के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले गेट हमने लिया है एंड गेट। ठीक है, तो एंड गेट का सबसे पहले बना देते हैं सिंबल। तो एंड गेट का सिंबल होता है, ये एंड गेट का सिंबल होता है। ठीक है, ये इसका क्या बना दिया हमने, सिंबल। इसमें क्या है आप देख सकते हो, ये क्या है, इनपुट है। इनपुट को प्रदर्शित करते हैं अल्फाबेट ए तथा बी से। ये इसका आउटपुट है, इसे प्रदर्शित करते हैं वाई से, यानी ये है इसका आउटपुट और ये है इसके इनपुट। ये दोनों क्या है इसके इनपुट। इंग्लिश में भी लिख देती हूँ इनपुट, और ये क्या है इसका आउटपुट। यानी इसके इनपुट जो टर्मिनल है उनको ए तथा बी से प्रदर्शित करते हैं और आउटपुट टर्मिनल को वाई से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर ये दो इनपुट का एक एंड गेट प्रदर्शित किया गया है। हालांकि एंड गेट तीन इनपुट का भी हो सकता है या इसमें नंबर ऑफ इनपुट्स दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, बट ये मिनिमम दो इनपुट और एक आउटपुट वाला हमने एंड गेट आपको प्रदर्शित किया है। तो आप देख रहे हैं इसमें जो इनपुट है वो दो हैं और आउटपुट क्या मिलेगी, एक मिलेगी। तो आपको पता है जो इनपुट है वो क्या होंगी, जीरो और वन की फॉर्म में होंगी। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इसमें इनपुट कितनी है, दो। इनपुट कितनी है, दो। और आपको पता है जो संख्याएं हैं इनपुट की अवस्थाएं वो भी कितनी हो सकती हैं, दो हो सकती हैं। तो जिसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन होते हैं वो होता है टू की पावर एन, जहां एन क्या होता है, number of inputs. Base two क्यों लिया हमने, क्योंकि यहाँ पर ये हमारा बाइनरी लॉजिक पे काम करता है और बाइनरी में दो ही संख्याएं होती हैं, जीरो और वन। तो टू की पावर लेते हैं, टू की पावर कितनी ली, एन। तो एन क्या है, नंबर ऑफ इनपुट। तो इनपुट कितनी है इसमें, दो। तो टू की पावर टू, यानी इसमें कितने कॉम्बिनेशन हो जाएंगे, चार कॉम्बिनेशन हो जाएंगे, यानी इनपुट की चार अवस्थाएं होंगी। इनपुट की अवस्थाएं कितनी हो जाएंगी, चार। तो अब हम इसके आधार पर इसकी बनाएंगे ट्रुथ टेबल।
यानी कि सत्य तालिका। ठीक है, ट्रुथ टेबल बनाएंगे तो ट्रुथ टेबल में मैंने आपको बताया था इसमें इनपुट और आउटपुट होती हैं। ये होंगी इसमें इनपुट और ये होगी इसमें आउटपुट। तो इनपुट कितनी होंगी, दो होंगी, कौन कौन सी, ए और बी, और आउटपुट कितनी होगी, केवल एक, वाई होगी। ठीक है, डन। ये ट्रुथ टेबल को कुछ इस तरीके से दिखाते हैं। इसकी लेफ्ट साइड पे हम इनपुट दिखाते हैं। अगर दो इनपुट हैं तो हमने दो कॉलम खींचे, अगर तीन इनपुट वाला एंड गेट होता तो तीन इनपुट खींचते। इधर हमने प्रदर्शित करा है आउटपुट को, चूंकि आउटपुट इसकी एक है तो आउटपुट का एक कॉलम खींचा। तो हमने देखा इसमें इनपुट कितनी थी, दो, तो इसके नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन जो होंगे, इसकी अवस्थाएं जो होंगी इनपुट की, वो कितनी होंगी, चार। कैसे कैसे होंगी, या तो दोनों ही इनपुट जीरो हो, यानी ए का मान भी जीरो, बी का मान भी जीरो, या ए जीरो और बी का मान क्या हो, वन। तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है, ए का मान वन और बी का जीरो। चौथी कंडीशन क्या हो सकती है, दोनों ही क्या है, वन वन। ठीक है, zero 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 one one zero one one. ठीक, तो इसमें आउटपुट क्या आएगी, इसकी जो आउटपुट होती है वो डिपेंड करती है ए और बी के मान में। कायदे में जो इसका व्यंजक होता है, बूलियन व्यंजक एंड गेट के लिए जो बूलियन व्यंजक होता है, यानी बूलियन एक्सप्रेशन मैं लिख देती हूँ यहाँ, वो होता है y is equals to A dot B। And को डॉट से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, एंड के एंड को बूलियन एक्सप्रेशन में किससे प्रदर्शित करते हैं, डॉट से। यानी जो आपको पता चल रहा है जो आउटपुट y है वो a और b का क्या है, एंडिंग है, यानी इसका बूलियन व्यंजक हो जाएगा y is equals to A and B। तो आप देख रहे हो एक तरह से इसको याद करने का मैं तरीका आपको बताऊं, आपको पता है एंड जो है, एंड का हिंदी में अर्थ क्या होता है, और। इसकी टेबल याद करने का एक तरीका बता रही हूँ आसान सा आपको। एंड का अर्थ हिंदी में होता है और। तो आप याद रखिए कि जब ए और बी दोनों वन होंगे, जब ए और बी दोनों वन होंगे तो आउटपुट क्या होगा, वन होगा। आप देखिए जीरो जीरो तो आंसर जीरो, जीरो वन तो क्या है, ए और बी दोनों वन होने चाहिए, लेकिन यहाँ दोनों वन नहीं है तो आउटपुट क्या आएगा? ज़ीरो। वन ज़ीरो, ए और बी दोनों वन होने चाहिए, यहाँ पर आउटपुट अभी भी क्या रहेगा? ज़ीरो। लेकिन जो चौथी कंडीशन है, फोर्थ कंडीशन, उसमें क्या है? ए बी वन है और बी बी वन है। तो मैंने आपको याद करने का तरीका बताया था, एंड का हिंदी में अर्थ होता है और, तो ए और बी दोनों वन है तो आउटपुट क्या आ जाएगा? वन। अगर इसके बूलियन फंक्शन को आप देखें तो y is equals to क्या है? A डॉट बी, यानी इसका प्रोडक्ट दिखा रहा है गुणा, यानी ए और बी की क्या हो रही है? गुणा हो रही है। तो आप देखो जीरो की जीरो में गुणा होती है तो आंसर क्या आता है? जीरो। जीरो की वन में गुणा होती है तो आंसर क्या आता है? जीरो। वन की जीरो में आंसर जीरो, वन की वन में आंसर क्या आता है? वन। तो आप दोनों तरीके से में से किसी भी तरीके को जो आपको आसान लगता है उसको ऑप्ट कर सकते हैं। या तो आप ऐसे याद रखें, एंड का हिंदी में अर्थ होता है और, तो ए और बी दोनों वन होते हैं तब आउटपुट वन आएगी, बाकी कंडीशन में आउटपुट क्या आएगी? जीरो आएगी। ये आप इसके बूलियन एक्सप्रेशन से देख के देख अंदाजा लगा सकते हैं। Y is equals to क्या है? ए डॉट बी, यानी प्रोडक्ट है, ए और बी का गुणनफल है। तो गुणा में कब वन आता है? जब दोनों संख्याएं क्या हो? वन। बाकी केसेस में जीरो के जीरो में गुणा जीरो आंसर, जीरो की वन में आंसर जीरो, वन की जीरो में आंसर जीरो। बट केवल ये केस ऐसा होता है जब वन की वन में होती है तो, तो ही आंसर क्या आता है? वन आता है। तो ये इसकी हो गई हमारी ट्रुथ टेबल हो गई। अब इसका इक्विवेलेंट सर्किट अगर मैं आपको बताना चाहूँ वो किस तरीके से बनाना आ, करेंगे हम स्टार्ट। इसमें आउटपुट और इनपुट को प्रदर्शित करने के लिए हम क्या करते हैं, हमने एक सप्लाई दिखा दी, ठीक है। इनपुट को प्रदर्शित करने के लिए हमने क्या दिखा दिए? दो स्विच, यानी ये ए और बी क्या है? इनपुट, और ये क्या है? हमारे स्विच हैं, ठीक। और आउटपुट को प्रदर्शित करने के लिए इसमें क्या लगा होता है? बल्ब। ये क्या है? वाई। तो ये हो गया इसका electrical इक्विवेलेंट, समतुल्य वैद्युत परिपथ। इसको समझाने के लिए इसका इक्विवेलेंट सर्किट भी खींच दिया। आप देख रहे हो तीनों चीजें बना दी हमने, इसमें क्या बना दिया, इसका सिंबल भी बना दिया, इसकी ट्रुथ टेबल भी हमने बता दी, और तीसरा हमने इसका electrical इक्विवेलेंट सर्किट भी खींच दिया। तो सिंबल आपको बता ही दिया, इसमें दो इनपुट क्या है आप इसे एक्सप्लेन करोगे। चित्र में एक एंड, दो इनपुट का एंड गेट प्रदर्शित किया गया है, जहां ए तथा बी इसकी इनपुट है तथा वाई इसकी आउटपुट है। चित्र की का, इसकी लॉजिक गेट की कार्यविधि को समझने के लिए सत्य तालिका भी चित्र में दिखाई गई है, जहां पर इनपुट के कितने कॉम्बिनेशन है, चार कॉम्बिनेशन, चार अवस्थाओं को प्रदर्शित किया गया है। और साथ ही साथ कार्यविधि को समझने के लिए इसका समतुल्य वैद्युत परिपथ भी चित्र में दिखाया गया है। तो मैंने आपको ट्रुथ टेबल तो अभी समझाई, ट्रुथ टेबल आप देख सकते हो कि zero zero answer zero, zero one zero, one zero zero और वन वन पे ही केवल वन आएगा। अब इसके electrical इक्विवेलेंट सर्किट को अगर मैं समझाना चाहूँ आपको तो आप देखिए इसमें दो स्विच लगे हैं, ए तथा बी, यानी ए और बी क्या देख रहे हैं, इनपुट कंडीशन को प्रेजेंट कर रहे हैं, और जो इसमें लोड लगा है यानी जो बल्ब लगा है वो आउटपुट कंडीशन को शो कर रहा है। आप पहली कंडीशन लेते हैं जीरो जीरो, यानी दोनों ही सर्किट क्या है, ऑफ, ये भी ऑफ है, ये भी ऑफ। जीरो जीरो का अर्थ क्या है, वोल्टेज क्या है, जीरो, तो दोनों ऑफ है तो बल्ब ऑन नहीं होगा और आउटपुट क्या आएगी, जीरो। पहली कंडीशन में ए बी जीरो है और बी भी क्या, जीरो, तो आउटपुट क्या आएगी, जीरो। क्यों आएगी जीरो, क्योंकि यहाँ से सप्लाई से जब वोल्टेज से current फ्लो होगी तो यहाँ पे current का फ्लो क्या हो जाएगा, रुक जाएगा, क्योंकि दोनों स्विच क्या है, ऑफ। आप दूसरी कंडीशन जो है, ये वाली कंडीशन आप देखो, एक जीरो और दूसरा वन, यानी ए जीरो है लेकिन बी क्या है, वन, यानी इस समय बी क्या है, ऑन है, तो बी को हमने मिला दिया, ठीक है। अब क्या हो गया, बी तो ऑन है लेकिन जैसे ही current फ्लो होगी तो यहाँ पर आकर फिर से रुक जाएगी, यानी current का फ्लो नहीं होगा और बल्ब पे आउटपुट पे अभी भी क्या मिलेगा, जीरो, और बल्ब क्या मिलेगा, ऑफ ही मिलेगा, ठीक है। तीसरी कंडीशन ले लो, अब ए तो वन है यानी ए is equals to क्या हो गया, वन, और बी is equals to क्या हो गया, जीरो, ये वाली कंडीशन वन जीरो वाली। तो इस टाइम ये क्या है, ऑन है और बी क्या है, ऑफ। तो जैसे सर्किट में current का फ्लो होगा यहाँ तक तो होगी, लेकिन यहाँ आते current का फ्लो फिर से रुक जाएगा और बल्ब को फिर से current नहीं मिलेगी और बल्ब फिर से क्या रहेगा, ऑफ ही रहेगा और आउटपुट पे हमें फिर से क्या मिलेगा, जीरो ही मिलेगा। तीसरी कंडीशन देख लीजिए, तीसरी कंडीशन ये दिखा रहा है कि ए भी वन है और बी भी वन है, यानी इसमें देखें तो ए की अवस्था क्या हो गई, वन हो गई, और बी की अवस्था भी क्या हो गई, वन, यानी ए भी ऑन है और बी भी क्या है, ऑन। तो current ऐसे फ्लो होगी, ए से होती हुई फिर बी से होती फिर किस में जाएगी, बल्ब में, और बल्ब क्या कर जाएगा, ग्लो कर जाएगा और बल्ब क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा और आउटपुट पे क्या मिलेगा, वन मिलेगा। बेसिकली लॉजिक गेट की कार्यविधि को समझाया है इस electrical सर्किट के माध्यम से। इन्होंने बताया जिस तरीके से हम अगर दो स्विच को श्रेणी में लगा दें, सीरीज में लगा दें और मान लें एक स्विच ए है और दूसरा बी है, तो लॉजिक गेट कुछ इसी तरह से काम करता है जिस तरह से ये हमारा सर्किट काम कर रहा है। तो जब अवस्था जीरो जीरो थी यानी दोनों स्विच ऑफ थे तो बल्ब पे क्या मिलता है, जीरो ही मिलता है। जब एक स्विच ऑन है, एक स्विच ऑन है, पहला वाला ऑफ है, दूसरा वाला ऑन है, तब भी क्या रहता है, बल्ब ऑफ रहता है, यानी आउटपुट पे जीरो मिलता है।
तीसरी कंडीशन में पहला स्विच तो ऑन है लेकिन दूसरा स्विच ऑफ है, तो भी हमारा बल्ब क्या रहता है, ऑफ ही रहता है और आउटपुट पे हमें जीरो ही मिलता है। चौथी कंडीशन जो है वो कहती है कि ए भी वन है और बी भी वन है, यानी स्विच ए भी ऑन है और बी भी ऑन है, तो हमारा बल्ब भी क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा और आउटपुट पे हमें वन मिल जाएगा। तो इस तरीके से देखा आपने कि किस प्रकार हमें गेट को सही तरीके से समझाना है, ठीक है। तो क्वेश्चन अगर आया एंड गेट का तो आप उसको वन बाय वन समझाएंगे कि पहले आप इसका सिंबल दिखाएंगे, सिंबल को एक्सप्लेन करेंगे कि इसमें ए क्या है, बी क्या है, वाई क्या है। फिर आप इसकी क्या बताएंगे, इसका बूलियन व्यंजक भी बनाएंगे, ट्रुथ टेबल भी दिखाएंगे और साथ-साथ कार्यविधि को समझाने के लिए electrical सर्किट को एक्सप्लेन भी कर देंगे। तो आज की क्लास बच्चों बस यहीं पे ख़त्म होती है। I hope आपको एंड गेट का कॉन्सेप्ट बढ़िया से समझ में आ गया होगा। आप रेगुलर क्लास लेते रहें। अगली क्लास जो होगी उसमें हम बताएंगे कि बाकी जो गेट है यानी OR gate, NOT gate, NAND gate, NOR gate, XOR gate तथा एक्सनोर गेट किस प्रकार काम करते हैं और क्यों इनको यूनिवर्सल गेट कहा जाता है और क्यों इन्हें स्पेशल पर्पस गेट कहा जाता है, वो हम अगली क्लास में कवर करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बिल्कुल भी आपको क्लास मिस करना अलाउ है ही नहीं। तो अगली क्लास में मिलते हैं आपसे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।